आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solutions पाओ। Download now.
The gas release during the preparation of bread is, पूछा गया है कि कौन सा गैस जो है वो ब्रेड फॉर्मेशन में रिलीज होता है। तो बेसिकली ब्रेड फॉर्मेशन का जो प्रोसेस होता है उसे हम लोग एक्चुअली फर्मेंटेशन के नाम से जानते हैं। और फर्मेंटेशन एक ऐसा प्रोसेस होता है जहाँ पे क्या होता है कि ग्लूकोज से अल्कोहल प्रोड्यूस होता है और उसी वे में ब्रेड का प्रोडक्शन भी दिखाई देता है। और यहाँ पे जो रिएक्शन होता है उसमें पहले आता है ग्लूकोज फॉर्मेशन, जिससे कि फॉर्म होता है हमारा पाइरुवेट, और जिस रास्ते को या फिर पाथ को हम लोग ग्लाइकोलाइसिस से जानते हैं। और यहाँ पे एडीपी जो है वो चेंज होके एटीपी फॉर्म करते हैं। फिर क्या होता है, यही पाइरुवेट चेंज होता है और फॉर्म करता है जो एसिड एल्डिहाइड होता है। और एसिड एल्डिहाइड फॉर्म करने के बाद क्या होता है कि यहाँ से फॉर्म होता है जो हमारा अल्कोहल होता है यानी इथेनॉल। और ऐसे ही इथेनॉल के साथ साथ यहाँ पे ब्रेड प्रोडक्शन अगर लिखे तो वो भी पाया जाता है। और क्या होता है कि मेनली जो गैस यहाँ पे इवॉल्व होता है वो गैस होता है हमारा कार्बन डाइऑक्साइड, जो कि इस पोजीशन में पाया जाता है। और साथ ही क्या होता है कि इनमें जो एनर्जी प्रोवाइड होते हैं वो थ्रू द एनएडी होते हैं, जहाँ से एनएडीएच फॉर्मेशन पाया जाता है। और ऐसे ही ये प्रोसेस ऑफ प्रिपरेशन जिसको फर्मेंटेशन बोलते हैं वो चलता रहता है इन द ईस्ट, और वहीं से ब्रेड प्रोडक्शन भी प्रोड्यूस होता है। तो इसलिए जो गैस सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है वो होता है कार्बन डाइऑक्साइड, और इसी हिसाब से हम लोग सेकंड ऑप्शन जो कार्बन डाइऑक्साइड है उसी को लिख लेंगे। और ये पर्टिकुलरली पाए जाते हैं इन द ऑर्गेनिजम्स, जिसको हम लोग ईस्ट के नाम से जानते हैं।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।